Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ प्रिंसेस कट ब्लाउज। हम यहाँ पर प्रिंसेस कट ब्लाउज की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी सीखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें प्रिंसेस कट ब्लाउज बनाने के लिए कौन-कौन से मेज़रमेंट चाहिए। तो सबसे पहले हमें ब्लाउज की लंबाई, हमें सबसे पहले यहाँ पर ब्लाउज की लंबाई चाहिए कि हमें ब्लाउज कितना लंबा रखना है। तो यहाँ पर ब्लाउज की लंबाई चौदह इंच है। आपको जितनी भी ब्लाउज की लंबाई रखनी है वहाँ पर आप लिख लीजिए और उसमें हम एक इंच का मार्जिन लगाएंगे। इस तरह कोष्टक में आप नोट कर लीजिए कि हमारी जो भी ब्लाउज की लंबाई होगी उनमें उसमें हम एक इंच का मार्जिन देंगे। इसके बाद हमारा आ जाता है शोल्डर। शोल्डर हम यहाँ रखेंगे सिक्स इंच का। ये हमारा चौंतीस इंच चेस्ट का ब्लाउज है तो शोल्डर हमारा सिक्स इंच का रहेगा और आर्म होल रहेगा सिक्स इंच का। देखिए, आप अपने चेस्ट के हिसाब से किस तरह से शोल्डर और आर्म होल निकाल सकते हैं, इसका एक वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है, आप जाकर उसे चेक कर सकते हैं या मैं आपको आई बटन में उसकी लिंक दे दूँगी। इसके बाद हमारा आ जाता है चेस्ट। चेस्ट हमारा है थर्टी फोर इंच, यहाँ चौंतीस इंच चेस्ट है। ये एक मेज़रमेंट आप मैं आपको बता रही हूँ, आपका जो भी मेज़रमेंट हो आप उसके हिसाब से यहाँ निशान लगाएंगे। मैं अभी आपको ड्राफ्टिंग पर समझाऊंगी कि आपको आपके नाप के हिसाब से किस तरह से निशान लगाना है। तो देखिए, चेस्ट जो हमारा है उसका चौथा भाग प्लस टू इंच, यानी मार्जिन का जो हम लेंगे हम ब्लाउज में वो टू इंच रखेंगे। तो इस तरह से कोष्टक में लिख लीजिए ताकि आपको याद रहे। फिर हमारा आ जाता है कमर। कमर हमारी यहाँ है थर्टी टू इंच। कमर का भी हम चौथा भाग लेंगे प्लस टू इंच मार्जिन का लेंगे। और नेक विड्थ, नेक विड्थ हमारी रहेगी, चौड़ाई जो नेक की रहेगी वो तीन इंच रहेगी और नेक की लंबाई आप आपके अनुसार रखें, जो जितनी भी लेंथ आपको चाहिए वो आप आपके अकॉर्डिंग रखें। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हम ब्लाउज की ड्राफ्टिंग समझ लेते हैं। ड्राफ्टिंग में आपको समझ आ जाएगा कि आपको किस तरह से निशान लगाना है। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर फ्रंट भाग देख लेते हैं किस तरह से हमें कपड़े पर निशान लगाना है। तो मान लीजिए हमारा टू फोल्ड कपड़ा है, ब्लाउज के लिए हमें कपड़ा दो भाग में फोल्ड करना है। ये टू फोल्ड कपड़ा है हमारा। इसके बाद हम जो हमारी बंद भाग है, बंद भाग की साइड ये हमने इस तरह से चौड़ाई में शोल्डर का निशान लगाएंगे। देखिए, ये हमारा सबसे पहले शोल्डर का निशान हो गया। सबसे पहले हम यहाँ ब्लाउज की लंबाई पर निशान लगाएंगे। ब्लाउज की लंबाई, ब्लाउज की लंबाई में हम एक इंच मार्जिन का प्लस करेंगे, यानी आपको चौदह इंच अगर ब्लाउज की लंबाई चाहिए तो आप पंद्रह इंच पर निशान लगाएं ताकि जो हमारा रेडी होके ब्लाउज आए वो उतनी ही लंबाई आए जितनी आपको चाहिए। तो एक इंच हम यहाँ पर एक्स्ट्रा लेंगे। इसके बाद आ जाता है हमारा बंद भाग। ये वाली साइड हमारी बंद भाग है और ये वाली साइड हमारी खुली भाग है।
देखिए इस तरह से ये बंद वाली भाग की साइड से हमें यहाँ पर शोल्डर का ऐसे आड़े में निशान लगाना है। ये हमारा शोल्डर हो गया। शोल्डर हमारा यहाँ है सिक्स, सिक्स इंच। आपका जो भी शोल्डर का नाप हो वहाँ पर आप यहाँ पर निशान लगा लीजिए। इसके बाद, अ, शोल्डर से इस तरह लंबाई में देखिए शोल्डर हमारा ऐसे हमने लगाया है ये सिक्स इंच का। इसके बाद लंबाई में हम हमारा जो भी आर्म होल होगा उसका निशान लगाएंगे। तो लंबाई में इस तरह हम यहाँ चौंतीस चेस्ट का ब्लाउज बना रहे हैं, तो हम यहाँ पर लंबाई में सिक्स इंच का हमारा आर्म होल का निशान भी लगा देंगे। ये हमारा आर्म होल का निशान हो गया। इसके बाद इस निशान को इस तरह से हम लंबाई में लगा देंगे। देखिए ये इस तरह से हमने लंबाई में सिक्स इंच का निशान लगा लिया। अब इसके बाद हमारा ये वाला जो हिस्सा होता है वो चेस्ट का हिस्सा रहेगा। यहाँ हम चेस्ट का निशान लगाएंगे। देखिए यहाँ चेस्ट का निशान लगाएंगे तो आपका जो भी चेस्ट का नाप हो, यहाँ जैसे 34 इंच है चेस्ट की साइज़, तो 34 इंच का चौथा भाग यानी कि 34 इंच को हम चार से डिवाइड करेंगे तो 34 इंच का चौथा भाग प्लस उसमें मार्जिन करेंगे टू इंच। टू इंच हम सिलाई मार्जिन रखेंगे यहाँ ब्लाउज में। तो देखिए 34 इंच का चौथा भाग हो जाता है साढ़े आठ इंच, उसे चार से भाग देंगे तो साढ़े आठ इंच हो जाएगा। तो यहाँ हम साढ़े आठ इंच का हमने ये निशान लगाया एक, देखिए ये एक साढ़े आठ इंच का हमने इस तरह से निशान लगा दिया। अब इसके बाद ये जो हमारा है टू इंच मार्जिन है, ये हमारा टू इंच मार्जिन रखेंगे सिलाई का। यहाँ सिलाई का फिटिंग का मार्जिन रखते हैं ब्लाउज में, तो यहाँ टू इंच रखेंगे। इसके बाद हमारा आ जाता है कमर का निशान। ये हमने चेस्ट का निशान लगाया और इसके बाद ये वाला जो नीचे वाला भाग है ये हमारा हो गया कमर का निशान। तो कमर का निशान भी हम कमर का चौथा भाग प्लस उसमें टू इंच मार्जिन रखेंगे। जैसे यहाँ पर बत्तीस इंच कमर है तो कमर का हमारा चौथा भाग हो गया आठ इंच। देखिए ये हमने आठ इंच पर निशान लगाया। इसके बाद यहीं पर स्केल रखकर हम यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन कर लेंगे हमारा। तो ये हमारा हो गया दो इंच मार्जिन का। तो ये हमारे सिलाई और फिटिंग का मार्जिन रहेगा टू इंच। इसके बाद ये हमारा हमने यहाँ पर शोल्डर, आर्म होल, चेस्ट और कमर के निशान लगा लिए हैं। अब हमारा आ जाता है नेक। देखिए नेक भी हम इधर बंद भाग में लगाएंगे तो नेक की जो चौड़ाई रखेगी हम तीन इंच या ढाई इंच रखेंगे, इससे ज़्यादा हमें नेक की चौड़ाई नहीं रखनी है। इसके बाद आ जाता है लंबाई। तो जो फ्रंट भाग रहेगा उसकी लंबाई हम रखेंगे, फ्रंट भाग की ये लंबाई यहाँ हम छः या साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे। इससे ज़्यादा भी आप रख सकते हैं यदि आपको चाहिए तो, वरना आपकी जो नॉर्मल लंबाई होती है फ्रंट भाग के नेक की वो छः या साढ़े छः इंच ही होती है। तो देखिए इस तरह से लंबाई पर हम निशान लगा लेंगे और आगे वाले भाग में हमें गोलाई देनी है या फिर जो भी हमें आगे वाले भाग का शेप रखना है वो रख लेंगे। अब हम यहाँ प्रिंसेस कट ब्लाउज बना रहे हैं और ये सिंपल प्रिंसेस कट ब्लाउज, हम यहाँ पर ये प्रिंसेस कट का एक टक्स लगाएंगे। यहाँ आप चाहे तो दो या तीन टक्स भी लगते हैं, पर ये वाला जो मेन टक्स है ये प्रिंसेस कट ब्लाउज का टक्स है। देखिए ये हमें किस तरह से लगाना है। सबसे पहले हम हमारा ये शोल्डर, ये नेक विड्थ हमने अलग निकाले। इसके बाद जो हमारे ये कंधी है, जो ये कंधी का भाग है, देखिए ये जो हमारी कंधी है इसके सेंटर में हमें इस तरह से इन कंधी के सेंटर में, ये हमारी नेक विड्थ अलग निकल गई, ये जो हमारी कंधी है उसके सेंटर में इस तरह से हम स्केल रखकर देखिए इसका सेंटर हमें निकालना है। और यहाँ नीचे के साइड में यहाँ हम टक्स लगाएंगे तो इसके सेंटर में हमें तीन इंच का, तीन इंच की लंबाई का एक टक्स लगाना है। हमें इसे तीन इंच लंबा टक्स रखेंगे हम, और इसकी चौड़ाई जो नीचे से है तीन इंच तक चौड़ाई हम नीचे से एक इंच रखेंगे। लंबाई में हमें तीन इंच लगाना है और चौड़ाई में हमें एक इंच लगाना है। ये किसी भी साइज़ का ब्लाउज आप काटोगे और बनाओगे तो प्रिंसेस कट ब्लाउज में हमें ये तीन इंच लंबाई और एक इंच चौड़ाई का ये टक्स लगाना है। इसके बाद देखिए, इसके बाद यहाँ देखिए मैं यहाँ पर आपको ये क्लीन करके बताती हूँ। देखिए हमारा ये जो आर्म होल का भाग है, हमारा ये आर्म होल का भाग है, हमने यहाँ पर तीन इंच लंबाई में और एक इंच चौड़ा ये टक्स लगा लिया, ठीक है। यहाँ पर हमारा ये तीन इंच तक ही इतना चौड़ा टक्स लगेगा। उसके बाद हम इसको गोलाई में इस तरह से जो हमारा आर्म होल का सेंटर है, ये हमारा आर्म होल का सेंटर है, यहाँ तक हमें इसे मिला देना है। तो हम यहाँ इतना चौड़ाई में ले जाते हुए हम आर्म होल के यहाँ तक सेंटर तक इस टक्स को ऊपर तक ले जाएंगे। बस यही एक ही टक्स हमारा प्रिंसेस कट ब्लाउज में आता है। ये सिंपल प्रिंसेस कट ब्लाउज है। अगर देखिए यहाँ सिंपल प्रिंसेस कट ब्लाउज है तो हम यहाँ पर कपड़े की कटिंग भी नहीं करेंगे, बस हमें यहाँ पर सिलाई करते समय इस तरह से मार्जिन लेते हुए फ्रंट भाग में हम यहाँ पर ये टक्स लगा देंगे। तीन इंच तक चौड़ाई में लेते हुए फिर हमें इसमें आधे इंच की सिलाई इसमें पूरे टक्स में लगा देंगे। देखिए हम यहाँ से ये चौड़ा हमारा टक्स जाएगा, उसके बाद हम इस तरह से उसी को आगे आर्म होल तक ले जाएंगे। के बाद देखिए हमारा ये प्रिंसेस कट ब्लाउज की ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई। अब मैं आपको फ्रंट भाग के बाद अपना बैक पार्ट भी बता देती हूँ कि आपको बैक पार्ट किस तरह से तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो ब्लाउज की लंबाई है वो सेम रहेगी। जितना ब्लाउज की लंबाई हमने फ्रंट पार्ट में ली थी उतने ही ब्लाउज की लंबाई हमें बैक पार्ट में भी लेनी है। इसके बाद हमें जितना शोल्डर हमने फ्रंट भाग भाग में रखा था उतना ही शोल्डर हमें बैक पार्ट में भी रखना है। इसके बाद आर्म होल भी हमारा वही रहेगा, जो आर्म होल का निशान हमने फ्रंट भाग में लगाया था वैसा ही हमें इसमें भी लगाना है। इसके बाद हम आ जाता है हमारा नेक विड्थ। तो नेक की चौड़ाई हम उतनी ही रखेंगे, तीन इंच यहाँ पर नेक की चौड़ाई रखेंगे। और लंबाई आप अपने जो पीछे के गले की लंबाई आपके अनुसार रखिए, जितना आपको लंबाई चाहिए आप यहाँ पर रख सकते हैं लंबाई। इसके बाद चेस्ट हमारा वही रहेगा, हमें चेस्ट का चौथा भाग करना है प्लस उसमें दो इंच मार्जिन रखना है। कमर हमारी जितनी हमारी कमर है उसका चौथा भाग करना है और दो इंच उसमें प्लस करना है। जैसे हमने ये भाग तैयार करा था वैसे ही हमें ये पार्ट तैयार करना है। बस हम पीछे वाले भाग में इस तरह से टक्स नहीं लगाएंगे, यहाँ हम छोटा सा टक्स लगाएंगे। देखिए पाँच इंच का यहाँ पर टक्स लगेगा एक। ये भी हम शोल्डर के सेंटर में यहाँ इस तरह से पाँच इंच का छो पाँच इंच लंबा और एक इंच की चौड़ाई में ऐसा टक्स लगाएंगे। देखिए इस तरह से हमें ये टक्स लगाना है। अब मैंने आपको यहाँ पर प्रिंसेस कट ब्लाउज की ड्राफ्टिंग और थ्योरी दोनों लिखवा दी है। अब इसके बाद मैं आपको कपड़े पर यहाँ कट करके बताती हूँ कि किस तरह से आपको प्रिंसेस कट ब्लाउज की कपड़े पर ड्राफ्टिंग करनी है और किस तरह से अपने साइज़ के अकॉर्डिंग निशान लगाने हैं। होप आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.